चीन में एक बार फिर कोरोना कहर बर पा रहा है और ये अब तक के घातक दौर में पहुच गया है देश से जीरो कोविट पॉलिसी हटते ही कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं एक्सपर्ट्स आने वाले समय में चीन में कोरोना से लगभग 20 लाख लोगों की मौत होनी की आशंका जता रहे हैं कहा जा रहा है कि अगले 90 दिनों में चीन की लगभग 60 पी से दियाबादी कोरोना संग्रमित हो सकती है लेकिन इन सब के बीट सवाल बना हुआ है कि चीन कोरोना की ऐसी विसफोटक स्थिती तक कैसे पहुचा और आखिर चूक कहा हुई चीन में कोरोना की नई लहर दुनिया भर के लिए चुन्ता का कारण बन गई है दिसंबर 2019 में चीन के वुहान शहर से शुरू हुआ कोरोना अब एक बार फिर घातक रूप में लोट आया है एक्सपर्ट का दावा है कि कोरोना के मामले घंटों में दोगुने हो रहे हैं देश से बिना किसी खास तैयारी के जीरो कोविट पॉलिसी हटाने के गंभीर परिणाम देखने को मिल रहे हैं चीन में बीते कुछ समय से जीरो कोविट पॉलिसी हटाने का पुर्जोर विरोध किया जा रहा था सरकार ने इस विरोध को शांद कराने के लिए अचानक जीरो कोविट पॉलिसी हटा दी लेकिन इससे हालात ऐसे बन गए कि कोरोना का ओमिक्रोन वेरियंट तेजी से फैलने लगा अस्पताल और क्लिनेक्स के बाहर लोगों की लंबी-लंबी कतारे देखी जा सकती हैं अस्पतालों में इलाज के लिए बैच खाली नहीं बचे, कब्रिस्तान लाशों से पट पड़े हैं शवों को दफनाने के लिए कई-कई दिनों का इंतजार करना पड़ रहा है चीन में हालात ऐसे बन पड़े हैं कि शहरी इलाकों से ग्राम मीर आबादी में कोरोना तेजी से फैल रहा है इसकी वजह है कि लंबे समय से चीन में लगी जीरो कोविट पॉलिसी को हटाते ही लोगों का बाहर निकलना शुरू हो गया है ग्राम मीर क्षेत्र से लोग रोजगार और अन्या आर्थिक गदिविधियों के लिए शहर आ जा रहे हैं और कोरोना लेकर लोट रहे हैं ऐसे में कोरोना से कुछ हद तक बज़े ग्राम मीर क्षेत्रों में भी कोरोना दोबारा फैलना शुरू हो गया है सरकार ने देश से ये पॉलिसी हटा दी इसके साथ स्थिती विस्फोटक हो गई आधिकारिक आंकडों के मताबिक कुरोना के कुल 3.8 लाख मामले दर्ज हुए हैं जबकि असल में ये संख्या 19 लाख से अधिक बताए जा रही है चीन कुरोना की इस विस्फोटक स्थिती का मुकाबला करने के लिए तयार नहीं था देश में मास टेस्टिंग की रफ्तार बेहद मंद पड़ गई है टेस्टिंग की कोई खास सुविधा नहीं है ऐसे में लोग खुद को कुरोना किट खरीद कर टेस्ट करने को मजबूर है ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि कुरोना के अब तक जितने के सामने आए हैं दरसल उससे कई गुना अधिक मरीज हैं चीन की जीरो कोविट पॉलिसी के पीछे सरकार की मनशा देश में कोरोना का एक भी केस नहीं होने देना था लेकिन चीन में हालिया कुछ घटनाओं के बाद देश में इस पॉलिसी के खलाफ लोगों ने मोचा खोल दिया कोरोना के बीच कई देशों ने चरण बध तरीके से लोकडाउन हटाना शुरू किया था रोज मर्रा के कामों के लिए लोगों का घर से बाहर निकलना शुरू हुआ लेकिन उसके उलट चीन सरकार ने लोगों को घरों में कैद कर दिया इससे कोरोना से निपटने के लिए चीन के लोग की तयारी दुनिया के आन्य मुलकों के लोगों के मुकाबले बहुत पीछे है कई एक्सपर्ट का मानना है कि कोरोना के मामले बढ़ने का कारण चीन की राश्ट्रोय नीती है जिसमें इंसानी इम्यूनिटी बढ़ाने के बजाए उससे बचाफ की तरीके पर अधिक फोकस किया जाता रहा है इस तरह की पॉलिसी का एक दुश्प्रभाव ये है कि चीन में बुजर्गों की एक बड़ी संख्या है जिन्हें बूस्टर डोस नहीं लगी है देश की एक बड़ी आबादी बूस्टर डोस से महरूम है इनमें बड़ी तादा